123 क्या करते हैं हम लोग जो hopाई कर दे उसको आपका सकते हैं तो चले वीडों 10 की यह ट्रिक जानते हैं, इस वीडियो को चली-ज़र लिक एक स्टार्ट करते हैं तो मेरा मैं सूम बिजवास आप देखे रिफ्रेश अग्डेट्स, अगर अच्छा लाग्डे राक रगे गंटेंड तो लाइक तो प्रेस करना है कोई भी अपडेट आफ फ्रिश अपडेट से मिस ना करें तो इस वीडियो में बात करें हैं कैसे हम लोग को फाइल हाइड करना है विंडोस 10 के अंदर दोस्तों ट्रेडिशनली जो सभी करते हैं बेसिक मेथोड होती है कि आप लोग उसको प्रोपाइटिस के अंदर जाकर उ इसको अन हाइड भी कर सकते हैं तो चलिए प्रसेडिया जानते हैं और यह ट्रिक आपको बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों हमें अगर फाइल हाइड करना है तो पहले मैं बता देता हूं पहले यहां पर एक फॉल्डर मैंने क्रिएट किया है मैंने और उसके बाद यह ग्रक着 है कि यहां पर टेंट कॉल्ड को मैं आप सकते हों अगा लोग को मैं डिक आंप रोग करते हैं अप यहां करते ह हुआ और यहां से अगर isD ini jar can put clear दो सब्सक्राइब इसा कर यहां पर जेसे कर दो कोई बंडा यहां पर आता इस फोल्डर के अंदर stream कि आनेके बाद करने के लिए आप Windows बटन और प्रेस कर सकते हैं साजी साथ यह खुल जाएगा तो यहां पर जा कि आप कर सकते हैं cmd और प्रेस कीजिए जाए इस उपर पे क्लिक कीजिए यह जो पात है सको कॉपी कर देजिए और उसके बाद आपको यहां पर आप नविगेट कर जाएंगे तो उसके बाद फ्रेश प्लेज पोल्डर के आने के बाद आने के बाद वहा हो कुछ करना नहीं है आपर टाइप कीजिए एक कमांड है जिसका नामे A T T R I B जिसका मतलब है attribute और उसके बाद आपको टाइप करने है प्लस H प्लस S और प्लस R यह आपने टाइप किया उसके बाद फोल्डर का नेम जिसको अब हाइट करना चाहते वो चाहिए लुज भी तो यहां पर क्या फोल्डर है दूसतों यहां पर है टेस्ट वन सब्सक में अब लोग करना घ्याट तो इसको प्रेच करते बाद आप फोल्डर के अन्दर की जिए तो यहां पर देख पा रहा है यह जो है हाइड हो चुका है टोटिली रिफ्रेश करने के बाद तो यहां पे गर कोई बंदा या फिर बंदी आता है और यहां पे जाके विव आप्शन में जाकर फरक नहीं परेंगा यहां पर है नींगेहों फोल्ड तो अगर आप इसको अनहीं करने कशिदेंगे तो दोनों यहाँ पर जो, आपने , माइनस कर दीज़ेंगा, उसको सिर्फ़र सिर्फ पर सिर्फ जाहिए, जाकर यहाँ पर माइनस कर दीजे उसको 2.rar बोलके हमारी फाइल है तो उसको एंटर करते हैं दोस्तों देखे टेस्ट 2.rar भी अभी हाइड हो जाएगा या पर रिफ्रेश कीजिए गाइब हो जाएगा तो इस तरीके से अगरा अन हाइड करें हाइड करें या आने वाला नहीं है तो आप लोगो यहां फिर से जाना ह एक यहां पर उसको देखेए तो आप लेकी अगर यहां फिर से देखते हुं तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं, यहाँ पर सिर्फ एक फोल्डर एक फाइल है, लेकिन कोई अगर इसकी प्रोपर्टी इसको देखे, तो प्रोपर्टी इसको देखने के साथ से हमें थ्री फाइल और वन फोल्डर दिखाएगी, तो इस तरह के से आप जान सकते हैं, तो आपको यह जो टुटोडियल है, बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो ऊपर आई बटन में जरू से जरू चेक आउट किजिए, वहाँ है, बहुत सरी ऐसे CMD के ट्रिप्स और ट्रिक्स है, जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, तो दोस्तों कैसा लगा यह धा तोस्तों मिलते हैं किजि अगले वीडियो के आंदा, तिल देन, have a wonderful day, stay alert, stay safe, see ya, bye-bye.